हेलो फ्रेंड्स हम लोग शेयर्स और डिविडेंस का टॉपिक पढ़ रहे हैं जिन लोगों ने पहले नहीं पढ़ा है उनको एक शौट समरी दे देते हैं कि हमने शेयर्स डिविडेंस में क्या-क्या पढ़ चुके हैं आप लास्ट वीडियो देख सकते हैं इसका लिंक डिस कि वो नॉमिनल वैर्यू होती है और इसके तीन कंडिशन दिये हुए थे एट पार अबब पार बिलो पार देखिए अगर आपको याद नहीं है आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो आप यहां पे समझ सकते हैं कि एट पार का मतलब होता है कि जब मार्केट वैल्य ले acking के बराबर हो जाती है और एक second था अब pracy कोला कि जिसका मतलब कि कंपनी का च profit which a shareholder gets from his investment in the company is called a dividend यह बहत ही असान है आप मेरा last video देख सकते हैं और dividend हमेशा एक percentage value में describe किया जाता है और company अपना dividend का value खुद ही देती है कि उसको कितना percent shareholder को commission देना है और इसमें dividend क्या होता है कि dividend कभी भी market value पे depend नहीं करता है वो हमेशा fixed value पे depend करता है जो company ने अपनी original face value रखी थी इसमें हम यह भी पढ़ा पढ़ चुके हैं कि formula कौन-कौन से होते हैं अगर आपको याद नहीं है आपने पिछला video नहीं देखा है तो आप इस समय और जल्दी से समझ सकते हैं कि जो हमने company share खरीदने में जो हमने पैसे लगा हैं वो कितने लगा हैं उसके बहुत easy easy formula है जैसे हमने कितना इन्वेस्ट किया मनी अगर हमें number of shares पता है उस share की market value पता है तो हमने कितना share खरीदा जैसे आपने मालीजे 200 रुपए के share खरीदिया और एक share की value है 20 रुपीज तो आपने कितना share खरीदा है simply आप calculate कर सकते हैं 200 by 20 तो आपका 10 shares आपने खरीदा है और इसको number of share आप दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं total dividend from the share dividend on one share और इसके एक दूसरा formula भी लगा सकते है total income upon income on one share तो यह आपको quickly recall करा रहे हैं कि क्या क्या आप पढ़ चुके हैं एक third formula होता है total dividend earned is equal to number of share into rate of dividend into nominal value of a share मैं अगर number of shares आपको पता है आपको rate of dividend पता है कि company कितना rate of dividend दे रही है और उस share की nominal value क्या है तो हम total dividend हमको कितना company ने दिया वो हम calculate कर सकते हैं तो सीधे इसको formula में value put कर देंगे कितनी income होई है कितना investment किया है और उस पर 100% आपका लग जाता है for a shareholder income is equal to return is equal to profit is equal to dividend paid by the company तो यह आपके simple 5 formula है जो question solve करने में use होते हैं इसके बार हमने 3rd exercise की थी जिसमें सारे question cover करती है अगर आपको कुछ doubt है तो आप comment कर सकते हैं आप mail कर सकते हैं आपके query को ज़रूर solve किया जाएगा अब इसके हम exercise 3 B लगाने जा रहे हैं तो चलिए चुरू करते हैं exercise 3 B के question solve करना तो सबसे पहले question number 1 solve करते है question number 1 बोल रहा है a man buys 75 rupees 100 share paying 9% dividend he buys shares at such a price that he gets 12% of his money at what price did he buy the share यहां पे यह पूछ रहा है कि उसने कितने price पे shares खरीदे हैं ठीक है आपको question समझ में आया तो इसमें जलिए हम पहले लिख लेते हैं कि हमें क्या-क्या question में पहले से दिया हुआ है question number 1 है यहां पे number of shares दिये हुए है number of shares है 75 value दी हुई है value of share रुपीज 100 यहां पे हमें rate of dividend भी दे के रखका है 9% का rate of dividend है 9% 9% अब यहां पे market value हमें पता करनी है कि market value नहीं दिया है question में तो हमें find out करी पहले market value of one share let market value of one share x यहां पे हमने एक amount मान लिया market value तो हमको एक formula पता है जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा है rate of dividend 10 of x equal to 9% of nb 100 rupees 12 इसको solve करते है 12 by 100 x equal to 9 by 100 into 100 100 cancel हो गया इसको solve करेंगे 12 x by 100 equal to 9 x equal to 900 by 12 इसको calculate करेंगे तो हमारा division करते हैं असको 12,7 तरह 84 6 आए 0 तरह 12,5 तरह 12,5 तरह 60 तो यह calculate करने पर x की value आई 75 तो यहां पर market value पूछ रहा था कि कितने at what price did he buy the share तो market value value of each share is rupees 75 and this is the answer यह आपका first question solved हो गया है हुआ माई टापका हुआ हुआ ठुआ हुआ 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 राद